दोस्तों अभी हमारा देश संक्टों से जूज रहा है कोरोना वायरस ने हर घर में एक नेक परेशानी खड़ी करके रखी हुई है दिहाडी मजदूर सबस्यादा परेशान है पूरा देश के एकानों में को वस्ता थोड़ी घट रही है लेकिन हमें अपनी समझदारी से ही इ दॉक्टर पेशा है मैं गरीब किसान का बेटा हूँ मुझे गरीबों का दर्द भी बहुत आता है उन गरीबों के लिए हमें क्या सोहिया करना पड़ेगा इसलिए हम लोग अपने रिवेरा सोसाइटी में एक खटे एक साथ बैठे यह तैय किया कि हम कम से कम 500 पैकेट बना इस सहथ हमने रिवेरा टाउन सोसाइटी ने करीब 500 पैकेट साब सफाई की विष्टा को ध्यान रखते हुए 500 पैकेट बनाए और इन 500 पैकेट को वितरन भी किया गया पिछले तीन दिनों से यह रिवेरा हाउसिंग सोसाइटी काम कर रही है इसमें अध्यक्ष महोद है सेक्रेटी महोद है और जितने मेंबर त्योंने सब्ताय किया बांट में जरूरी है उसी के तरह हम काम कर रहे हैं और जब तक हमारा लागडाउन पीरिड रहेगा दिहारी एलन मेडिकल कालेज में डिरेक्टर के पत पे हूँ ये सद भावना हमारे मेडिकल कालेज के मेनेजमेंट को भी आई उन्होंने भी ये किया कि हम किस तरीके से गरीबों की मदद कर सकते हैं दिहारी मदूरी मदद कर सकते हैं उसी सेवा के भाव से उन्होंने करीब पास में सलया गाओं हैं उस गाओं में 160 घरों को च्छे किलो गेहुं का आटा दो किलो चावल आधा किलो दाल आधा किलो तेल एक एक सावन चूंकि हाथ दोने की विवस्ता चाहिए इसलिए कपड़े दोने का सावन हाथ दोने का सावन भी दिया हुआ है साथ में नमक भी दिया हुआ है चुकि गरीबों की सहायता में एलन मेडिकल कॉलेज का भी विजस योगदान रहता है इसलिए समाज के हित में उन्हों ने बीड़ा उठाया और आज राम नौमी के दिन से लॉकडाउन के पीरिड तक यह संस्थान सभी गरीबों की मदद करने के लिए दिहारी मजूर को इगद करने के लिए जो जरुद मन्न हैं उनके लिए ये सिवा मोहिया कराएगा धन्यवाद का बनाना हमने जरूरी समझा सुभा उठकर हम एक घंड़ी योग करते हैं और उसके बाद घर के रोजमर्रा के काम होते हैं जिसमें मेरा बेटा साफसताई में बदद करता है और पतिदेव बाकी रख रखाओं में फिर खाना नाश्ता करने के बार हम मिलकर एक नाएक कोई किताब पढ़ते हैं एक चीज और जो हमारी दिंचर्या में जुड़ी है वो है हमारी जो काम करने वाली मेज है उससे मैं जरूर दिन में एक बार बात करती हूं क्योंकि उसे मुझे या आश्वस्त रखना है कि उसे मैं अपने साथ ही समझ रही हूं और वो मेरी जिम्मेद पर रहता है ऐसे ही मेरा बेटा और मेरे पती जो हमारी कॉलनी के बाहर का गाड रूम है वहां के जो गार्ड है उनके पास जाके कम से कम 10-15 मिट बात जरूर करते हैं क्योंकि वो भी एक ऐसा काम कर रहे हैं जो बहुत जरूरी काम है और मैं समझती हूं कि हम सब इसी तरह से एक डिसेपी में बंद के और एक दुसरे के साथ रहते हुए अगर हम और कुछ एक्स्ट्रा कर भी ना सके तो भी इस तरह से अपना सहयोग समाज को दे सकते हैं नमस्कार मेंना नाम आयूश कुपता है मैं इंडिया का यंगेस्ट रेकी हीलर हूँ हम सभी जितने भी हीलर्स हैं रेकी grandmasters हैं master's हैं हम सभी प्रयासरत में हैं कि जो कुरोना का दुष प्रभाव है हम उसको कैसे कम करें हम distance रेकी कर रहे हैं हम group रेकी कर रहे हैं ताकि उसका प्रभाव कम हो सके और जितने भी scientists हैं जितने भी धर्म के लोग हैं जितने भी लोग हैं जिने कुछ ना कुछ टेक्निक्स आती हैं जिससे वो corona का प्रभाव कम कर सकते हैं वो अपने तरफ से पूरा प्रयासरत हैं और ज सबी ने हमें कुछ ना कुछ टेकनिक्स बताई हैं, कुछ ना कुछ ऐसे सिंबल्स बताई हैं, जिससे हम कुरोना के लिए कुछ ना कुछ कर सकते हैं, उसका प्रभाव कम कर सकते हैं, हमारे प्रधान मंत्री श्री नरेन मोधी जे ने हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा आदेश का पालन करना चाहिए, हमें उसे आदेश का पालन करना चाहिए, ताकि अगर आप घर पे रहेंगे, तो आप अपने पुरे घर का सहयोग कर सकते हैं, आप पुरे देश का सहयोग कर सकते हैं, आप पुरे दुनिया का सहयोग कर सकते हैं, आप बाहर जाएंगे, तो घर में रहें डर में नहीं आप घर पे रहके काफी साई चीजें कर सकते हैं आप कुछ सीख सकते हैं इतने सारे online courses होते हैं आप painting सीख सकते हैं sketch कर सकते हैं आपको घर वालों के साथ time spend करने के लिए time मिला है तो आप please उस time का एक सद उपयोग करिए और आप please tension मत लीजे हम जित कोशिश कर रहे हैं और बहुत ही जल्द करना के तोड से भी हम निकलेंगे हम करना की medicines निकाल रहे हैं जितने भी medical field के लोग हैं और सभी कुछ ना कुछ कर रहे हैं और हम सभी प्रात्ना भी करते हैं कि करना जड़ से खतम हो जाए और पुरी दुनिया को से पुरी दुनिया पॉइंट बताना चाहूंगी जो आपकी इम्मुनिटी को बढ़ाएंगे सबसे पहला पॉइंट आपको बताना चाहूंगी कोहुनी से जैसे कोहुनी मोडते हैं तो इस हड़ी के बात और इस क्रीज के बीच में यहां पर एक बिंदू है इस बिंदू पर यदि आप एक मिनट दबाव डालेंगे तो बहुत अच्छा होगा दूसरा बिंदू हमारे हाथ में है जो हमारे इंडेक्स फिंगर है और थम है इसके बीच में यहां पर यह बिंदू है इस बिंदू पर एक मिनट के लिए दबाव डालिए ये आपके पूरे फाइव सेंस ओरगन के लिए बहुत उपयोगी है अगला बिंदू पैर के घुटने की कटोरी जो है इससे चार उंगली नीचे और एक उंगली बाहर की ओर यहाँ एक बिंदू है इससे भी एक मिनट के लिए दबाना है इसके बाद जो हमारा टखना है टखने से ठीक चार उंगली उपन मद्धिरेखावे बिट लाइन में यहाँ एक पॉइंट है इस पॉइंट को भी इसी तरह से एक मिनट दबाना है बिट्टो और उसके बाद वाले टो के बीच में यहाँ पर भी एक पॉइंट है जिसे की एक मिनट दबाना है आपको मैंने चेहरे का नहीं बताया चेहरे में जो हमारी नाग के दोनों तरफ नौस्टिल के दोनों तरफ यहाँ पर दो बिंदू है जो कि आपकी बंद नाग को खोलता है और इम्मेनिटी को पढ़ाता है तो इस तरह आप यदि इन पॉइंट्स को एक एक मिनट दबाते हैं ऐसा दिन में कई बार करिये तो आप स्वस्त रहेंगे आपकी इम्मेनिटी बढ़ती रहेगी घर पे रहिए स्वस्त रहिए धन्य नमस्कार मैं डॉक्टर विजे सकसेना डारेक्टर स्मार्सिटी हॉस्पिटल भॉपाल जो आज एक सिचुएशन क्रेट हुआ है पूरे देश में बल्कि पूरे विश्व में ऐसी इस्तिती में मुझे लगता है कि मुझे को शेयर करने की जरूवत है और वो बात यह है कि आज इस सिचुएशन में जो भारस सरकार ने एक पहल उठाया है कुछ दिन पहले लॉक्डाउन करने का जिसका काफी विरोध का सामना भी करना पड़ रहा है यकीन मानिये एक डॉक्टर होने के नाते भी में ये बात कहना चाहता हूं कि अभी हम इस वाइरस से लड़ने के को रोकना जो कि हम बोलेंगे उसका चेन तोड़ना इस वरी इंपॉर्टेंट जो की पहल भारस सरकार ने किया है क्योंकि डेवलपिंग कंट्री होने के बाद भी हम आज उससे बहतर तरीके से लड़ पा रहे हैं राधर डेवलप्ट कंट्री जो बहुत ही डेवलप्ट कम है निश्चित तोरपे बहुत तेजी से फैल रहा है और अगर ये पिलेगा और अगर हम इसमें भारस सरकार का और सरकार का साथ नहीं देते हैं चाए हम किसी भी कम्यूटि को बिलौंग करते हों पर बहुत जरूरी है कि हम इसका साथ दे क्योंकि हम सब लोग एक इंसान ह और इंसानियत के नाते भी हमें अपनी सोसाइटी, पूरी सोसाइटी और पूरी इंसान जो है उस धर्म का पालन करना है और हमें इसको, इसकी चेन को तोड़ना पड़ेगा जैसे कि हम बोलते हैं खून का रंग जो है वो किसी भी कम्यूनिटी का हो एक ही होता है वैसे ही ये शरीर जो है ये उपर से जो आया है वो बिलकुल एकसा है हर कम्यूनिटी का एकसा है ऐसी इस्तिती में मुझे लगता है कि हम वो सारी बातें जो आज सोशल मीडिया पे गलत तरह से चल रही हैं लोग एक दूसरे की उपर ब्लेमिंग कर रहे हैं ऐसी बातें ना करें और हम सब लोग एक साथ होके इस संक्रमन से लड़ाई लड़ने की कोशिश करें मुझे लगता है ऐसी सिचुएशन में सोशल मीडिया पे बहुत सारी दवायों को लेकर भी बात हो रही है जो कि अभी पूरी तरह से रिसर्च होके सामने नहीं आई है पर डेफिनिटली उन दवायों का कुछ उपयोग करने से कुछ फायदे नजर आये हैं पर ऐसी दवायों प्लीज खृपया करके किसी को भी इस तरह के सिम्टम्स हो तो यह ना माने कि यह कोरोना ही है यह सिंपल फ्लू भी हो सकता है पर अगर सपोज आपको कॉन्टाक की हिस्ट्री है आपको सस्पेक्ट क्या आसपास की हिस्ट्री है तो ऐसे सिचुएशन में और उनसे कोई भी दवाय ना ले ऐसी सिचुएशन में अपने डॉक्टर से मिले अपने डॉक्टर से संपट चरे आजपास की डउक्टर से संपर करें और उनसे अड्वाईज लेने के बाद ही कोई दवाय का सेवन करें क्योंकि यह बहत आम कि थारी हैं यह जो आपको आसा कोरोना से नहीं बलकि drug के side effects से आपकी जान जा सकती है तो मुझे लगता है हम सब लोग एक साथ एक जो ठोकर इस संक्रमट से लड़ाई लड़ने की कोशिश करें और निश्चित तोर पे जीत हमारी होगी हम जीत जाएंगे अगर हम सब लोग एक discipline way में इस लड़ाई को कोरोना एक वैशी बाज अपने कुनी बाज आस्मान में फैलाए मन्रा रहा है खोब फैला रहा है लेकिन हमें नहीं होना है खोबजदा, रखना है उचा होंसला, देना है कायर कोरोना को मूर तोर जवाब, करना भाए फिर कभी इस तरव है रुक, आज ही कर देना है चुकता पूरा हिसाब, हमें रखना है धेर, धीरज, साहस और धर्म, आज यही है हमारा परम कर्म, रखना है साफ सुत्रा घर का कोना कोना, और अपने मुक्या की मन की बात का मन से करना है पालन, रखना है ध्यान, सुनिये भाई साथ और भाई जान, लाग डाउन का भी न करें कभी उलंगन, लाग डाउन का भी कहीं न करें उलंगन, वरना लाख हो जाएगा यह अनमोल जीवन, और और भी जरूरी बात, मुपर लगाए रखिये मास, और भी और भी जरूरी बात, मुपर लगाए रखिये मास, दूरी रखिये परयाप्त, सो की सीदी एक यही अपने भले की एक बात, हम हिंदू, हम मुस्लिम, सिक्क हम इसाई हैं, भारत के वासी सब भाई हैं, भाई हैं, हमारा एक जुट रहना ही हमारी ताकत है, हमारा एक जुट रहना ही हमारी ताकत है, इससे ही रही सभी को जो तरफा दैशद है, हम महा काल के लाल, काल भी हमसे गवराता है, हम महा काल के लाल, काल भी हमसे गवराता है, शक्ति पुत्र हम पलग जपकते, फांद आते हैं सास समुन्दर, कितना भी उचाओ, किसी गर्वीले परवत का कोई शिकर, अपनी कीती धोजा, फैराने में लगता नहीं है, हमें पल बर सागर से लेकर, आसमान तक, सागर से लेकर, आसमान तक, लिखी हमारे पौरुश की काहनिया है, वसुदेव कुटुम्व गंके आरादकम सचे इंदुस्तानीया है, वसुदेव कुटुम्व कंके आरादकम सचे इंदुस्तानीया है, सचे इंदुस्तानीया है, नमस्कार, मैं डॉकर मनुश मारसिंहा, Associate Prof. Economics, Government College में सुभाई भनुभा, अभी संपोन भारत एक अबुद्पुर्व संकट से गुज़र दा है कोविड-19 जो एक वैश्विक महमारे है उससे संपोन विश्व जंग लड़ा है ऐसी इस्तिती में भारत ने हमारा क्या करता भी है हमारे लिए क्या चुनौतियां है इस पर विशार करना बहुत ज़रूरी है अभी भारत में संक्रमन की दर वैश्विक की दर के संक्रमन की दर से कम है एवं भारत में अभी इस्तियां कंट्रोल में है फिर भी कुछ ऐसे छत्र है और प्रांत है जहां पर यह तीजी से प्यार पसार रहा है कि कोविड नाइंटिन यह एक ऐसा विशानुजनिक द्रोग है जो हमारे हाथों के माध्यन से अग्यारे मून नाख आखों तक कुछ करते और यह संक्रमन अंतता हमारे प्टेख़ों में स्वसंद लिकाओं एवं स्वसंद को शिकाओं तक कुछता है एवं हमारा स्वास अविद्ध होता है बहुत ज्यादा टेंप्रेचर आने लगता है और ऐसी इस्तिती में व्यक्त जो है वह काफी कश्ट डाई इस्तिति में जाता है कि इससे बचने का एक मात्र तरीका है वह है कि सोशल डिस्टेंसिंग और लॉप जो सरकार के द्वारा लिया गया एक प्रभावी कदम है और इस कदम का हम सभी स्वागत करते हैं एवन शार्षन और प्रशार्षन को इसने हर संभव सहयोग करने की अपील भी लगते हैं अब एक बात समझने की है कि जब सत्रू अद्रिश्य हो तो इससे बचने का एक मात्र तरीका है अपने आपको छुपा लेना और यहीं काम करना है हमको लॉप डाउन में अपने आपको अपने अपने घरों में शुरक्षित रहना है सोशल डिश्टैंसिंग बरक्राब रखनी है एक मीटर से अधिक दूरी मेंटेन करनी है अपने घरों में क्यायद होकर रहना एक बहुत ही बड़े चुनौती है यह चुनौती है मिक्तु से डर का चुनौती है आउसाद का निदाशा में हसने का चुनौती है दीन चर्जा संबंधी स्वास्थे के अनेक रोगों से घरस्थ होने का यह चुनौती है हमारे आर्थिक शुरक्षा का यह चुनौती है एक रस्था का अब इस चुनौती काम सामना कैसे है प्रस्थन यह है कि कर्म वीर वह है जो हर चुनौती को आउसर में बदलना जाए और यह चुनौती भी आउसर में बदला जा सकता है यदि हम चिंतन नहीं हमें स्वाध्धाय करना होगा हमें सासों की राष्टे मन के दर्वाजे से अंतह करण में कहुंचना होगा जहां तनाव मुक्त और शांती राप्त होगी हमें अपने पाईवारिक आज पूरे विश्व के साथ मिल जूल करके दूसरे का हाथ उटाना होगा और खासकर युवापिडिंश्य मैं कहना चाहता हूं कि ऐसा करके वे बहुत कुछ से नया काम सीख सकते हैं जैसे खाना बनाना ओच्छा लगाना बरतन साफ करना जो उनके यक्तिकर जीवन में भूश्य में बहुत काम आसका है समस्कार मैं डॉक्टर सुने लाठोर चेर्मेन वी आईसम गुरुफ आफिस इडिज गौलियर मदपडेस आज पूरे विस्व के साथ साथ भारत वर्स भी कोरोना वाइरस से पेडित है इस संक्रमण की अभी तक कोई भी मेडिसन नहीं बनी है ना ही कोई वैक्सीन बनाए ह इसका सबसे अच्छा बचाओ है कि हम लोग सोसल डिस्टेंस को मेंटेन करें अपने हातों को अपने घर के खिर्की दरवाजों को सेंटेस करें साबुन से बार बार हाथ दोएं इस महामारी के बीच में सबसे वड़ी खुसी की बात ये है कि आज 130 करोड आबादी के इस दे भारत वासियों की चिंता करने वाले माननी प्रदान मंत्री शिनानिंद बोधी जी बहुत ही चिंति थें उन्हों ने जो लोकडाउन की घोस्रा की ए इस लोकडाउन को हर वेकती को एक सच्चे नागरिक की तरए उसको मानना चायिए और साथ ही साथ अपने परिवार के सच्चा प्रेम दिखाने का अगर आप अपने बच्चों से प्यार करते हैं अपने परिवार से प्यार करते हैं तो आपको सोचल डिस्टेंस मेंटेन करना चाहिए घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए बहुत जरूर पड़ती है तो घर से बाहर निकलें मास्त लगाएं और होगा ऐसा मौका बार-बार नहीं आता है जैहिन जैवारत दमश्कार इस समय हम लोग एक बहुत ही डिफिकल्ट टाइम्स या समय से गुजर रहे हैं जिसमें कि यह हमारी कोविड-19 वाइरस के कारण फैली हुई इसके लिए प्रिवेंशन इस दक्योर यह सिद्धान मानना प लक्षण इसके हैं पहला लक्षण है इसमें गला खराब होता है स्नीजिंग. नाकसे पान बहना सास को लेने में भी डिफिकल्टी होती है और इसके साथ साbig कॉफ ने लगता है जब यह और बढ़ती है वीमारी तो इसमें नीचे की तरफ लंस की तरफ infection पहुचता जब लंग्स में जब इन्फेक्शन पहुचता है तो डिफिकंटी सांस लेने में भी है परिशानी होने लगती है तो यह इसके सिंप्टम से यह शुरुवात ऐसे ही काती है जैसी कोई और फ्लो करता है लेकिन जब यह प्रोग्रेस होती है तो कॉंप्लिकेशन रेस्पिरेटरी डिप्रेशन के कारण फैटल या मौत भी हो सकती है इसके लिए रोकने के लिए जो पाहें बहुत इंपोर्टेंट है वही हमको मालूम होना चाहिए और सीखना चाहिए यह जो बीमारी बैड़ती है तो यह बैक्टेरिया कफ के कारण जैसे क बाफ हुआ तो जो ड्रॉपलेट्स हैं वह बाहर गिरते हैं तो वह ड्रॉपलेट्स के आप जब कॉंटेक्ट में आते हैं तो उसका संक्रमन जिस्वक्ति के कॉंटेक्ट में आते हैं उसको हो जाता है तो उसको रोकने के लिए सबसे कारगर हुपा है है हैंडवाश फ्रि कटम हो जाता है तो उसके लिए about 30 seconds wash करना चाहिए हाथ को दूसरा है कि मास्क लगाना चाहिए जिससे आपको अगर है infection तो आप दूसरों करना दे या दूसरा सामने से sneeze कर रहा है तो आपका भी protection उससे हो जाता है तीसरी बहुत है जो important बात है कि जब कहीं बाहर निकलें या किरीशी बीड़वार एरिया में जाएं तो distance maintenance होना चाहिए जैसा मैंने बताया यह droplets से बीमारी भेलती है तो जो एक मीटर के दूर तक यह खासने उससे जा सकती इस ती एक मीटर से अधिक दूरी maintain होना चाहिए तो जो पुराना तरीका और देश का तरीका नमस्का करना वही उच्छत है अपने face और मुझ को आँखों को नहीं चुना चाहिए जिससे कि यह नहीं के थूरू अपने शेरी में एंट्री कर सकता है अब मेरा यह कहना है इसको अगर इसके कोई बात होती है तो इसको अपने को चुपाना नहीं चाहिए और फॉरण डॉक्टर को दिखाना चाहिए और उचित गाइडेस लेके पूरे इंवेस्टिगेशन करना चाहिए इससे डढ़ने की वावशकता नहीं क्योंकि काफी लोग ठीक भी हो जाते और रिकावरी बहुत अच्छी होती है कभी-कभी अगर सबी इसके लिए बहुत मेहनद कर रहे हैं तो उनको सहयोग दीजे और इस पीमारी को बढ़ने से बर चाहिए धन्यवाद मैं इंजिनियर दिवर्शी मिश्रा सभी नगरवासियों से एक आग्रे करना चाहता हूँ कि जिस तरह से हमें पता है पूरा विश्व COVID-19 जैसी महावारी से ग्रशित हो रहा है उससे बचने का प्रयास कर रहा है उसी तरह हमारा भारत वर्ष भी इस लड़ाई को जीतने के लिए सारे प्रयत्न कर रहा है हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद मोदी जी ने जिस तरह से सभी नगरवासियों सभी देशवासियों से निवेधन किया है कि सभी लोग घर में रहे हम सभी को उसका पालन करना चाहिए यह हमारे हित में है हमारे जीवन के हित में हमारे पर कि यह निश्चत है कि हमारा नुकसान हो रहा है पढ़ाईक में यह सच है कि अगर इस तरह की महमारी हमारे सामने नहीं होती तो इस समय को बहुत अच्छे से हम यूटिलाईज कर रहे होते लेकिन एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि हम विद्यार्थियों के पास में ऑनलाइन जैसी एक ऐसी सुविधा है जिसका हम पालन करके अपने समय को बचा भी सकते हैं और हम बहतर से बहतर पढ़ाई भी कर सकते हैं तो मेरा सभी विद्यार्थियों से यह आगरे है कि वे ओनलाइन क्लासिस लेकर के अपने विद्याले से अपने रेस्पैक्टेड टीचर से पढ़ाई को अरते रहें इसलिए आप बिल्कुल भी परेशान मत होए ये एक कठिन घड़ी है हमारे समाज के लिए हमारे देश के लिए उसमें एक समझदार नागरिक की भुमिका निवानी है हमें ध्यान रखिए अववाउं से बचिए जैसा कि हमसे बुला गया है समय समय पर और बार बार हाथ धुए कोशिस करिए आप घर में रहिए बाहर ना निकलिए ये दिविद्यार्थी ये ठान ले कि उनको एक जिम्मेदार नागरिक की भुमिका निवानी है तो वो चाहें अगर तो अपने घर पर माता पिता और बुजुर्गों को भी बहुत ज़्यादा आगरे कर सकते हैं कि वो भी बाहर न जाए और स्वयम विद्यार्थी भी बाहर न जाए तो मेरा आगरे सभी विद्यार्थियों से फिर से एक बार है कि ओनलाइन क्लासिस को लेते हुए समय को अच्छे से यूटिलाइज करें पढ़ाई पर ध्यान दें और एक अच्छे नागरिक की भुमिका भी साथ साथ हम निभाते रहें मैं समीर यादो अडिशन एस्पी सिहोर हूँ और मैं आपसे यह जानकारी शेव करना चाहता हूँ कि हमारे जिले में बहुत सारे अन्यकारियों की बज़े से जैसे कि यहाँ पर बड़े इंडस्ट्रीज हैं और जो खेती ही हर मजदूर होसते हैं उसको लेकर के अलग-अलग राजियों से खास तोर पर हरियाना, पंजाब और उत्तरबदेश और इसी तरह से कुछ सत्तिस गड़के और हमारे इस्टेट में अलीराजपूर जाबवा पत्यादी के मजदूर आए होए थे यहाँ पर और हमारे जो लोग बाहर काम करने जाते हैं वो लोग जो बाहर फसे हुए हैं इन सारे लोगों के लिए यहाँ पर जीला प्रशासन के साथ समन्दमाई करके हमने व्यवस्था की है खास तोर पर जो नजरुला गंज, गोपालपूर, बुधनी और आश्टा वाला जो शेत्र है उसमें काफी बड़ी संख्या में ऐसे मजदूर थे जो कि यहाँ पर खेतिहर मजदूर की रूप में काम कर रहे थे और इंडस्ट्रीज में काम कर रहे थे उनको रुखने की वेवस्था, उनके स्वास्था की परिक्षन की वेवस्था और शासन की तरफ से या जो NGO's या समाजीक कार्यकरता की रूप में उनकी मदद करना चाहते हैं उनकी तरफ से भोजन वितरन की वेवस्था सुरक्षित रूप से की हुई है इसके अलावा भी हमने ये तैय किया है कि पूरे जिले में कोई भी ऐसा दिहाड़ी मजदूर या फिर जो की रोजाना काम करके अपना जीवन चलाते हैं बूखा न रहे इसके लिए आश्टा में भी और सिहोर जैसे बड़े शहर में हमने यहां पर जो नगर पालिका है और जीला प्रशासने उसके माध्यन से जो दीन दयार रसोई योजना है उसके अंतरकत भोजन वित्रण और उनके रहने की अच्छी विवस्था की है हम लगातार ये प्रयास कर रहे हैं कि यहां पर जैसे कि रायस्थान से जो लोग होते हैं जो भेड और उक लेकर के आते हैं वो लोग भी रुके हुए थे इसी तरीके से जो उत्तरप्रदेश से जो मजदूर आय हुए थे वो लोग भी रुके हुए थे तो ये lockdown के स्थिती में उनके लिए ये बहुत बड़ा सवाल था कि वो अपना रोजी रोटी कैसे चलाएं क्योंकि 2-4 दिन, 5 दिन उसके सारे रहा जा सकता है लेकिन फिर उसके बाद खाद्यान समाथ हो जाता है तो हमने लगातार ये प्रयास किया है कि उन तक भी प्रशार्षासन के लोग पहुंचें और मैडिकल की टीम जाये ताकि उनका स्वास्ते परिक्षण भी होता रहे और उन्हें भोजन का भी वितरण होता रहे इस तरह से पूरे जिले में व्यवस्था है और हम ये लगातर प्रयास करते रहेंगे कि ऐसे लोग जो की जरूरत मंद हैं उन्हें आप लोग के माध्यम से भी जानकारी मिलने पर हम ये सारी चीजें उपलब्द करा सकें धन्यवाद हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम सारी का मिलोज गुप्ता है मैं विश्वा मित्रवाडी भुशु गोच हूं सन 2007 से इंडियन भुशु टीम को ट्रेंग करा रहे हूं आप लोग जैसा कि जानते हैं हम सारे कोरिंटाइन है इसो लेट है अपने अपने घरहों में सरकार जितने प्रय किसी भी वाइड़स से लेनने में हम सक्षा मूं मैं आज आपको सिंपल सिंपल एक्सराइज बता रहे हूं सबसे पहले आप अपने पैरों को इतना ब्दूर कर लीजे और एक साइट कीजिए अपने पैर को डाउन जाए होल कर यह जतनी दिर आप कर सकते हैं एक सामने को अपने साइट डाउन वोल्ड एन आप सिंपल स्क्वाइट करेंगे बीचे जाएए यतनी देर आप खुल कर सकते हैं वोल्ड करें एन आप बैठे हैं ओल्ड एन आप डाउन ओल्ड एन आप नमस्कार मेरा नाम गॉप्टर दीपक उपरिजा और मैं एक शिशी रोग कठिन समय हैं विकट परिस्थितियां हैं और मैं उमीद करता हूँ कि इस समय में आप और आपका पुरा परिवार कोरोना वारस के संक्रमन से बचा हुआ है और आगे भी बचा हुआ ही रहेगा आज का अपना मिश्य है कि किस तरह से हम खुद को और अपने बच्चों को कोरोना वारस के संक्रमन से बचा सकते हैं और इन विकट परिस्थितियों के अंडर किन आदतों का और कौन सी चीजे बच्चे के खानपान में भ्यानते हैं जिससे बच्चे के अंदर उसकी प्रति प्रति रेत्ते के शरी में या तो डिरेक ट्रांसमीशन से आ सकता है या फिर बच्चे को रोपने के चाल तरीचे सबसे महत्तवूर्न तो इसको सही तरीजिसे से मास पहना कर लेगा तो इसे बीस्तिन पहने बच्चे को दूर रखें और चौथा जैसे कफाई जीन कहा जाता है कि अगर कोई छीकता है खासता है तो आपने नाक और मुण को टिशू या रुमाल से ढखें या फिर अपने स्लीव स्केलर चीकिया खासे इन चार तरीकों से हम अपने बच्चे को डिरेक्ट कब्सक्षन से बचा सकते अगला इंडैरेक्ट ट्रांस्वेशना औरत होता है कि हमारा बच्चयभ अपने नाक्यमिआ उपर रेक्ब Mediated Transmission कहा जाता है इसको रोपने के लिए क्या करना है सबसे पहला आपने बच्चे को भार भार शिक्षित करें कि जब तक जरूरी नहों नाख, मुग, आख पर चेहरे को हाट ना लगाए नमस्ते, मेरा नाम Nikita Manului Mahonle है और मैं एक IT Engineer के साथ निकिताज योग, निकितन की फाउंडर भी हूँ मैं एक Internationally Certified Yoga Teacher हूँ और पिछले कुछ दो साल से मुपाल में Yoga सिखा रही हूँ लोगडाउन के अनॉस्मेंट के बाद मेरी जितनी भी लोग से बातरी सभी काफी परिशान और चिंतिक रही जो कि ऐसी सिचुएशन में नॉमल है इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं ओन्लाइन क्लास लेना स्टार्ट करूँ हूँ 21st मार्स से डेली मेरी ओन्लाइन योगा क्लास लेस चल रही है और ना केवर मेरी स्टूडेंस जो कि भोपाल में हैं बलकि ओल ओवर इंडिया से काफी सिटीज से लोग मेरे साथ चूड रहे हैं घर पे योगा कर रहे हैं इस कॉरिंटाइन पीरेड में ये मेरा एक इनिशेटिव है कुछ हद तक आप लोगों की मदद करना ताकि एक आप पॉजिटिव एटिट्यूट से इस सिटूइशन के साथ लड़ सकें हमें साथ मिल की इस सिटूइशन से ना सर्फ निकलना है बलकि mentally and physically strong होके उभर के आना है ताकि हम आगे अपने इंडिया को, अपनी फैमिली को और strong level पे ला सकें तो मेरी आपसे हाँ जोड़की बस इतनी सी बिंदी है कि आप घर पे रहें, गवर्णमेंट में जो रूल्स दिये हैं वो आपकी सेफटी के लिए ही है प्लीज उन्हें फॉलो करें मेरी मदद कि अगर आपको आपको आभशक्ता लगती है तो इंस्टाग्राम और फेस्बूक पे निकिताज योग निकितन के नाम से आप मुझे टून सकते हैं और वहाँ मेरे contact number है आप पिल्कुल बे हिजब कभी भी मुझे call कर सकते हैं प्लीज बी सेफ और अपना ये घर का जो टाइम है इसे यूटिलाइस करें इसको एक blessing लेके चलें ओकी ये आपको आगे कहमाएगा धन्यवाद stay home दोस्तो नौशकार चूराइए मनोज गुप्ता इंटर्नेशनल वूश्य कोच इंटर्नेशनल वूश्य जजद साती साथ हाल ही मैं इंटर्नेशनल वूश्य इस परदा में मैंने खुद कहिले कर बोल्ड मेडिल भारत के लिए जीता हूँ आप सभी से मेरा निवीदन है इस वक्त कुरोना वाइरस से बचने के लिए आप सभी अपने घर में रहें बाहर बिलकुल न निकलें क्योंकि ये वाइरस किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्प में आने से ही फैलता है तो बहतर होगा हम घर में रहें, शासन के निर्देशों का पालन करें, लागडाउन का पालन करें खुद को, अपने परिवार को और अपने देश को इस आपड़ा से बचाने में मदद करें अन्यवार नमस्कार, मैं विरेंद्र एस्टिम्दतिया, आज आज आप से गुजारिस करना चाहता हूँ जो कॉविड नामक महा मारी है, एक बैश्यू के बरबर फैल रही है, आज पूरा समस्त तंसार इसके ख़तरे से दूजरा है, सामना कर रहा है आप इसको अत्यांत गंबीरता भूल लें, जो कॉविड नाइटिन या कॉरोना वाइरस से होने वाली बिमारी, बहुत ही संक्रमत हमारी है, एक दूसरे के छूने से फैलती है एक संक्रमत विक्ति, कही सारे स्वस्त विक्तियों को संक्रमत करने की चंता रखता है, इस बिमारी से बचा भी इसका इलाज है हम संक्रमत की चैन है, उसको तोड़कर इस बिमारी से समस्तंसार को यह भारत इसको बचा सकते है आपको इसके लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है सिंपल सा सॉल्यूशन है कि आप घर में रहें एक दूसरे को छुएना लगातार हाथ दूलते रहें और जितना ज़्यादा हो सकता है अपने आपको आईसोलेटिट रखें लॉकडाउन जो भारत सकारवरा लाया गया है इसी डिरेक्शन में एक स्टैप है हम सभी लॉकडाउन का पालाण करें करें लॉकडाउन आरथाद घर में रहना संक्रमण व्यक्तियों से दूर रहना बचके रहना अपने आपको स्रुख्षच रखना हम सभी इस लॉक्डाउन को पूरी तरह पालन करकर संक्रमण का जो इस्प्रेड इसको कम कर सकते हैं एवं जो भारत में स्वस्त्र व्यक्तियों की संख्या है उसको संक्रमण होने से प्रिशासन को पुलिस को डॉक्टर्स को तुरन सूचित करें एवं हम सभी का सहयोग करें तब घर पे रहेगा भारत तबी तो जीतेगा भारत जाहिन जाय वारत नमस्कार, मेरा नाम दुर्गा सिंग, मैं शास्की नवीन करने हाई स्कूल कोड्र सुल्तानाबाद भूपाल में शिक्षिका केपत पर कारे रहत हूं जैसे आप लोग सभी लोग जानते हैं, मरतमान में COVID-19, कोरोना नामक महामारी ने पूरे विश्व में आतंक मजाय रखा है हजारा लोगों की इस बिमारी से मौत हो चुकी है, लाखों लोग आज भी इस संक्रमित हैं और इस बिमारी से बचने के लिए देश-विदेश में लोग डॉण किया जा रहा है और मैं भी इस लोग डॉण का पूरी तरह पालन करती हूं मैं अनावश्य करूप से घर से बाहर नहीं निकलती हूं और सनटाइस का यूज करती हूं और मैंने शिक्षिका के तोर पे अपने एक WhatsApp ग्रुप का निर्मान किया है जिसमें मेरे बच्चे जुड़े हूए हैं उसमें में प्रती दिन पढ़ाई से संबंदित शिक्षण समगरी बच्चों के समक्ष प्रसुत करती हूं कुरूना से बचाओ के लिए बच्चों को बताती हूं वो बच्चों को भी एदी कुछ पर्शानी होती है तो मुझसे साज़ा करते हैं और उसके निवारंग के लिए मैं पूरी तरह कत पर रहती हूं इस प्रकार में अपने शिक्षण के तोर पे जो करुएं उसका भी पूरी तरह से दाइतवोर का निर्वहन पर कर रहे हूं अंतर में अप प्रभू से भी मेरी कामना है कि प्रभू हमें टाकत दें अपना अशिरवात दें कि इस माहमारी से हम बच सकें और पूरा विश्वेस जो भायवा बिमारी से जू उच रहा है वह यह जो बिमारी अब पूरी तरह खत्म हो जाए सर्वे भवन्तु सुकेना, सर्वे संतु निर्वामया, सर्वे भद्राणी पश्यूंतु, माकर्शिद्दुख भागवेग इसी कामनाओं के साथ मैं आप सबी से अन्रूत करती हूँ कि घर में रहें और सुलक्षित रहें नमस्का, जैसे कि आप सब को पते हैं हमाने देश में बहुत बड़ी महामारी आई है जिसका नाम कोरोना वायरस है इसके बचाव के लिए सोशल डिस्टेंसिंग याने की सामाजिक दूरी का पालन करना है एक दूसरे से 6 फीट की दूरी बनाके रखना है समय समय पे अपने हाथ दोते रहना है सेनिटाइजर का यूज करना है छीक्ते आखासते समय रुमाल के इस्तमाल करना है घर में रहना है लोकडाउन का पालन करना है बीड़ बाड़ वाली जग़े पे खटा नहीं होना है और अपने घर में सुरक्षित रहना है अगर आप तो मैं डॉक्टर ममता, आप सभी के बीच मैं फामेसी कॉलेज में प्रिंसिपल पर कारे रहत हूं, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारा देश इस समय बहुत ही मुश्किल घड़ी से गुजर रहा है, लेकिन हम सब को सायम बनाए रखना है, होसला बनाए रखना है और घरों मे दोस्तो मैं कहना चाहूंगी कि इस बीच हमें अपने खान पीन के दियान रखना है, अपने सौासते के धियान रखना है और हमें खाने में ऐसे सब्सक्राव धों का इस चित्हब करका करना है, जो हमारी कोवीट से डरना नहीं है उसे लड़ना है और घरों में बैठकर हम ये जंग निश्चिती जीतेंगे नमस्कार मैं डॉक्टर प्रमोध निमा एक और्थोगडिक सर्जन हूँ जो इंदोर में प्रैक्टिस करता हूँ आज मैं आपसे एक बहुत महतुपूर्ण समस्या के बारे में कुछ बाते करना चाहते हुए जो सबसे बड़ी समस्या आज की है तो विश्व एक बहुत आपत कालनी इस्तिति से गुजरर रहा है दोशों से अधिक देश एक पॉरना नाम के वाईरस से संक्रमीत हो चुपे है कोवीना नाइटिंग नाइंकेस वाईरस के दोरा संक्रमण की तेजी से फिलता है कि रगति से व्गति के द्वारा ये खिलता है इसको इसको contagious disease हो क्या हुत कि यां उठता है उठता है यह किसी चीज़ को टच करता है तो वह था सपास घुरी का सपेस हो सपयों लकडिका सपेस हो या कोई भी सप्आर्वश उस सपर शैंड़ा घंटे तक Sus essas कि 9-12 तक तक से ज्यादा आपादीश से घर्सित हो चुकिये और 55,000 से ज्यादा याने 5% से ज्यादा इसके कारण डेथ म्रत्यु हो चुकिये इस वाइरस से हमें बचना है तो सबसे पहले सबसे मत पुर्ने कि कि prevention is better than cure याने इस वाइरस से हम निरंतर बचते रहेंगे वो किस प्रकास से बचा जा सकता है नंबर वन सोचल डिस्टेंस याने कि सबसे पहले हम व्यक्ति से व्यक्ति की दूरी तीन फिट तक मैंटेन करें उसके बार मास्क पहनना आती आवश्या के क्योंकि मास्क के द्वा करा हम डॉपलेट्स को वाइट कर सकते हैं तीसरा है बार बार हाथ दोने और बार बार हाथ दोने से 20 सेकंड अगर अच्छे साबुन से हाथ दो जाए या को इस्टरलाइजर से इस्टरलाइज के जाए तो वाइरस उसे वक्तों आपे मत बहुत महत्वपूर्ण बात है कि कि अगर हम हमारी इम्मुनिटी को स्ट्रॉम रखेंगे तो वाइरस हम पर आक्रम नहीं कर पाएगा और उसके लिए जरूरी है हमें अच्छे फल जो विटामिन से यूखते हैं जैसे कि संत्रा मौसंबी इत्यादी दूसरे हमारी टाइट अच्छी होना ची है हाई प्रोट इस समय देश में कोरोना का संक्र चल रहा है उसके उपर एक गजल में लिखी है जो आपके सामने प्रस्तोत है आनंद दीजिए कि छोडो रोना दोना भीया हारेगा को रोना भीया अपने घर में रहना कुछ दिन पलके नहीं भिगोना भीया पलके नहीं भिगोना भीया साब सफाई रखना पूरी हाथ बरावर दोना भीया जो बोगे सो काटोगे प्यार महबत बोना भीया नाजुक फूलों के तन्मन पर नाजुक फूलों के तन्मन पर काटे नहीं चबोना भीया अपने घर में खाना पीना अपने घर में सोना भीया अपने घर में सोना भीया। कंदों को मजबूत बनाना, बोज हमें हैं ढोना भीया, फूल खिले हैं तरह तरह के, माला एक पिरोना भीया, उड़ जाएं नीने रातों की, ऐसे ख्वाव संजोना भीया, तुम बिन खाली-काली सा था, घर का कोना-कोना भीया, छोड़ो तुना-दोना भीया, हारेगा कोरोना भीया, अपने घर में रहना कुछ दिन पलके नहीं भीवोना भीया, साब सपाई रखना पूरी हाथ बराबर धोना भीया, नवश्कार.